लो एवरिवन वेल्कॉलम तो माई यूटूब चैनल मेगाटकवर्स तूस्तों आज हम बात करेंगे वबन्टू गेंटेक्टू अगर आपको गेंगी की शौकीन है अरो बन्टू मतलब लिनक्स भी उसकरना चाहते साथ साथ ते वन अप परफेक्ट ऑपरेटिंग सिस्टम ह इसे हम इस्टौल करेंगे वर्चूल बॉक्स में और देखेंगे क्या परफार्मेंस देता है जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ आपको कोई भी उपरेटिंग सिस्टम आप इस्टौल करने से पहले वीमबय या वर्चूल बॉक्स में इस्टौल करके जवड़ सकते हो ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं वर्चुल बॉक्स ओपन कर लेते हैं और इसकी सेटिंग कर लेते हैं एंड टू एंड बताऊँगा आप बिल्कुल एक्जाक्ली तो वीडियो मिज मत करना बीच में कट पिट मत करना वरना आप फिर को होगे तो और एक और चीज जब भी आप कोई भी सॉलूशन मांगते हो या कुछ भी करते हो तो आप अपने PC की कन्फिगरेशन जरूर लिखा करो इसके अंदर कमेंट के अंदर तो उससे क्या होता है मिरे को आईडिया हो जाता है कि क्योंकि हर सिस्टम के लिए अलग लग सेंटिंग्स होती है तो वसे हिसाफ से मैं आपको बता देता हूं ठीक है तो यहां से ऑपरेशन इस सुस्टम आइस सु फाइल जो हमने डाउनलूड की थी वह हमने इस्ट कर ले के लिए कितना कम से हम 6Gb, 8Gb तो लगता ही है तो 4Gb minimum चाहिए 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 और यहां से 60Gb ले लेता है बाकी virtual walks में कर रहा है तो इतनी ज़्यादा जरूवत नहीं है उसके लिए हम आपको बता दिया है मैं जैसे का minimum configuration में डाल दूँगा तो वहां से जाके check out कर लेना औ और कुछ दिन performance चेक कर लेना मैंने कुछ दिन बात चेक करके जए इसकी वीडियो को पूरा किया था तो यहां से बाइरेक्शनल कर लेते है बेसिक में सब कुस ठीक है सिस्टम की configuration हमने पहले से ही की हुई है हमें कुछ छिट चाहना देनी की ज़रूवत नहीं है फ्लॉप कुछ चेट चाहर नहीं करनी और यूएसवी को जो maximum आ रहा है यह 2.0 या 3.0 या 3.1 वो सलेट कर लेना अब यहां से start करते हैं एक बार अबन्तू गेम पैक उबन्तू गेम के एका मतलब यह है कि इस वी अंदर जो है पहले से ही अल्रेडी बहुत सारी चीजे इंस्टॉल्ड है प्री इंस्टॉल्ड है इसमें आपको कुछ भी ज्यादा कुछ खरनी की जरूबत है नहीं अब यह देखिया हमारा जो है लाइब हमने इस्टार्ट कर जाते तो आप यही कर सकते हैं बाकि इंस्ट्ॉलेशन और इंस्टार्ट में इस्टीजन होता है कुछ फीजर कामनी करते प्लस पॉंट क्या होता है कि कोई भी चीजाएँ आपका सेव नहीं होगा तो यह तो आपको पता ही होगा और यहां से अमने वैसा शो कर रहा है बाकि Linux है तो वह स्मूथ होगा ही होगा अब यहां से हम जो है सारी चीजे रण कर सकते हैं कुछ भी जो भी हम रण करना चाहते हैं जो कि हम देखना चाहते हैं वह रण कर सकते हैं से हम स्टॉलेशन स्टाट करते हैं इसके कि श्टॉल करके में देख लेना ज्रूर कि क्या क्या परफ़ॉमेंस दे रहा हैं में क्या benefits ने क्या दिक्कति आ रहे हैं तो वह सारी चीजे अंदेखने के बाद ही अपने system में श्टॉल करेब तो बढ़िया होता है बया है यहां से English चुछ कर लेते हैं blir धए यह है कोई ॉश चुछ कर सकते वैसे मैं रिकमैंट करूंगे मैं कि ह wurde चूछ करना और यहां नौर्मल इस्टॉलेशन कर लेना और एक बात्याद रुखना इस्टॉल थर्ड़ पांडी सॉफ्ट्वेर यह ज PAC जुन्हीं कर लेना अगर आ अगर आ रिली चेक करने के लिए कर रहा हूं तो इस वो अंटिक कर लेते हैं और यहां से continue करते हैं continue करने के बाद अब यहां देखिए हम something as तब करेंगे जब अपने system में install करेंगे अभी हम virtual box में करते हैं तो हमें जरुवत नहीं है erase कर लेते हैं इससे आपके hard drive बगारे पर कोई भी effect नहीं आएगा यह virtual drive को यह करता है erase करता है अब यहां से country select कर लेगी है अगर आपका country गलस शो कर रहा है तो यहां से select कर लेना वरना automatic इसी select हो जाएगा अब यहां से continue करते हैं continue करने के बाद यहां पे fill up कर लेना है जो भी आप नाम बगरा है जो भी password रखना चाहते हैं वह सब चारी चीज़े जाए फिल कर लेना जैसा कि normally करते हैं कोई को operating system डालते हैं तो अब यहां से पासवर्ड जो भी रखना चाहते हो रख लो बस यहां रखना जो भी रखना ठीक है अब यहां से continue करते हैं continue करने के बाद आपको वेट करना है थोड़ी देर वेट करना है आदा गंटा जब तक जागे नीचे वीडियो का जो टाइटल है उसके नीचे जो है वहां पे subscribe का बटन होगा वहां पे जाके क्लिक कर लेना है subscribe जरूर कर कर सकते हैं restart कर सकते हैं अगर continue करना है टेस्टिंग तो continue कर लेजिए वहना restart करने से पहले आपको करना है कि ISO फाइल को remove कर लेना है जरूर वहना वह दुबारा से installation शो करेगा अब यहां से restart करते हैं कभी कभी क्या होगा कि restart करने वक्त इस्टक हो जाएगा तो इस्टक हो जा करने जरूरत नहीं है ठीक है अब यहां से start हो चुग है हमारा start हो रहा है थोड़ा सा time लिए का first time रहना है तो में भी हो सकता है थोड़ा सा time लिए यह देखिया है कि यहां से हमारा start हो चुग है जोगी password डालत हमने वह password डालके run कर लेना है easily अब यहां से run हो चुका है हमारा यह देखिया है अब सबसे पहले जो हम सैटिंग करते हैं display वगरा की changes वगरा जो भी मतलब resolution वगरा change करते हैं उसको change कर लेना है अपने according जो भी आप रखना चाहते हैं size वगरा तो उसमें करते है apply accept करते हैं यह देखिये थोड़ा सा look wise बड़ी अलग रहा है यहां से welcome notes है यहां से connect करते जाना है और जो भी चीज़ आपको देखनी हो देख सकते है इस्टार्डेव मिल्वास अब यह देखिया है यह हमारा completely install हो चुका है अब इसमें और normal one two में क्या फरक होता है कि इसमें प्रिंस्टॉल्ड बहुत चीज सारी चीज़े आती है जैस इसमें कोई दिक्कत नहीं आईगी बाकी one two a new version है उनमें android support में दिक्कत आती है थोड़ी सी बागी इसमें कोई supporting में दिक्कत नहीं आईगी आपको ठीक है अगर में भी दिक्कत आती है तो आप PC configuration के साथ साथ मेरे प्रॉल्म शेयर करना जरूर कमेंट में वहां मैं देखो म अगर हो सकता है तो मैं जरूर दूँगा आपको और मैं हर कमेंट का जवाब देता हूँ तो दोस्तों चरूर किया करो और like कर देना अगर कुछ सीखने को मिला है तो और comment जरूर कर दिया करो और subscribe का बटन नहीं चाही हुता है यार प्रोस में को भी क्लिक कर दिया करो तो य कि अगर सिस्टम में इस्टॉल करेंगे तो और भी ज्यादा स्मूध आएगा स्मूध रेनिंग होगी क्योंकि क्या होता है वर्चुल बॉक्स में शियर्ड बहुत सारी चीज़े करते हैं जैसे रेम अगर शियर्ड होती है और मिनियूम रेम पर यूज करते हैं और पूरी सा तक मैंने रन किया है इसको जब तक कोई शू नहीं है मैं भी माइनर माइनर से जो है ग्रैफिकली थोड़ा सा दिक्कत आई है बाकी लाइक कर देना और कमेंट सब्सक्राइब जरू कर देना ठैंकी बहरी मच मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज में